राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे चार मित्रों की कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक नगर में चार मित्र रहते थे। उनमें से एक राजकुमार था, एक मंत्री का बेटा था, एक साहूकार का पुत्र था और एक किसान का लड़का था। चारों में बचपन से बहुत गहरी मित्रता थी, ऐसी कि एक दूसरे के बिना देखे या बिना मिले उनको चैन नहीं आता था। सारा समय वे एक दूसरे के साथ गुजारते थे। लोग उनकी मित्रता की मिसाल देते थे। एक साथ खाते पीते खेलते कूदते उनके दिन बहुत अच्छे से बीत रहे थे। एक दिन किसान ने अपने बेटे से कहा कि बेटा, मैं तुम्हारी इतने अमीर लोगों के साथ मित्रता देखकर मुझे चिंता होती है कि तुम्हारा दोस्त राजकुमार है, मंत्री का बेटा है, साहूकार का बेटा है और तुम एक गरीब किसान के बेटे हो। क्योंकि जो रिश्ते होते हैं वे बराबर वालों में ही सही लगते हैं। तुम जो मैं सोचता हूँ कि इतने बड़े रुतबे वाले लोगों के साथ मिलजुल रखना सही नहीं है, क्योंकि हम गरीब हैं, वो लोग अमीर हैं और जीवन के किसी ना किसी मोड़ पर वे तुम्हारा साथ छोड़ देंगे। वह हमेशा अपने पुत्र को उन धनवान मित्रों से रिश्ता तोड़ देने के लिए समझाता था, किंतु उसका जो किसान का बेटा था वह मानता नहीं था। एक दिन इसी बात को लेकर दोनों पिता और बेटे के बीच में बहस शुरू हो गई और बेटा इतना नाराज हो गया कि उसने पिता ने कहा कि तुम अपने दोस्तों को छोड़ दो, और जो बेटा था वह दोस्तों को छोड़कर छोड़ने के लिए तैयार नहीं हुआ। इसलिए वह अपने पिता का घर छोड़ने की उसने ठान ली कि मेरे पिता को मेरी मित्रता पसंद नहीं है तो अच्छा है मैं अपने पिता का ही घर छोड़ दूं। घर छोड़ने के बाद वह एक बार अपने मित्रों से मिलने के लिए गया तो उसने अपने मित्रों को सारी बात बताई। क्योंकि चारों गहरे मित्र थे, इसलिए अब चारों ने निश्चय कर लिया कि अगर किसान का बेटा घर छोड़ेगा तो हम लोग भी घर छोड़ देंगे। चारों मित्र गांव छोड़कर चल दिए। चलते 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 वे एक जंगल में पहुंच गए। अब सूर्यास्त हो चुका था, चारों ओर अंधेरा अंधेरा था। वे लोग थोड़े डर गए। तभी किसान के पुत्र को एक पेड़ के नीचे ढेर सारे जुगनू दिखाई पड़े। जुगनुओं के कारण वहां थोड़ा उजाला हो रहा था। किसान के पुत्र ने अपने चारों मित्रों को, जो उसके तीनों और मित्र थे, उनको वह अपने पेड़ के पास ले गया। उस पेड़ के पास जहां जुगनू उड़ रहे थे, और चारों उस पेड़ के नीचे बैठ गए।
क्योंकि दिन भर के चलने के कारण चारों थके हुए थे और उन्हें बहुत जोरों की भूख भी लगी थी। अब जो किसान का पुत्र बहुत दुखी था कि उसके कारण उसके मित्रों ने भी अपना घर छोड़ दिया। वह उनके लिए कुछ नहीं कर सकता, उसके मित्र भी भूख से तड़प रहे हैं, क्योंकि भूख तो सभी को लग रही थी। तब वह अपने मित्रों से कहने लगा कि मित्रों, तुम लोग अपने अपने घर लौट जाओ, मेरे कारण तुम क्यों कष्ट भोग रहे हो? परंतु किसी भी मित्र ने उसकी बात नहीं मानी और बोले, किसान के बेटे से बोले कि मित्र, जब मित्रता की है तो उसे हम साथ साथ निभाएंगे। हम बचपन से अब तक साथ साथ रहते आए हैं, अब आगे भी रहेंगे। इसके बाद चारों भूखे प्यासे ही पेड़ के नीचे लौट गए और उन्हें जो तीनों मित्र थे उनको तो नींद आ गई, क्योंकि बड़े घरों के थे और उन्हें ज़्यादा चलने की और उसकी आदत नहीं थी। लेकिन जो किसान का पुत्र था वह जाग रहा था और बहुत दुखी भी था। मन ही मन भगवान से प्रार्थना कर रहा था, हे भगवान मेरी सहायता करो, मुझे इस कष्ट से बाहर निकालो। उसकी प्रार्थना सुनकर भगवान ने किसान के पुत्र को दर्शन दिए और पूछा, क्या चाहते हो पुत्र? हीरे, जवाहरात, सोने या चांदी? तब वह किसान का पुत्र कहने लगा, नहीं भगवान, मुझे हीरे, जवाहरात, सोने, चांदी नहीं चाहिए। मैं तो अपने मित्रों के लिए भोजन मांगता हूँ। मेरे मित्र भूखे प्यासे हैं और मेरे कारण ही इन्होंने अपना घर छोड़ दिया है। मेरे से अपने मित्रों का कष्ट देखा नहीं जा रहा है। तब भगवान बोले, पुत्र, मैं तुम्हें एक ऐसी बात बताता हूँ जिससे तुम लोगों की भूख भी मिटेगी और तुम्हारा जीवन भी बदल जाएगा। सामने देखो, वो एक आम का पेड़ देख रहे हो ना, उसमें चार आम लगे हुए हैं। एक आम पूरा पका हुआ है और दूसरा उससे कम, तीसरा उससे भी कम और चौथा आम कच्चा है। उन आमों में से जो पहला आम खाएगा वो राजा बनेगा, जो दूसरा आम खाएगा वो मंत्री बनेगा और जो तीसरा आम खाएगा उसके मुंह से हीरे निकलेंगे और जो चौथा आम खाएगा वह कारावास जाएगा, यानी जेल जाएगा। यह कहकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। किसान के पुत्र ने आम के पेड़ के पास गया और वे चारों आम तोड़ लिए। कच्चा आम उसने खुद खाया और तीन आम अपने मित्रों के लिए रख दिए। सुबह जब तीन तीनों मित्र उठे तो उसने एक एक आम उन्हें दे दिया। पहला आम मंत्री के पुत्र ने खाया दूसरा आम साहूकार के पुत्र ने खाया और तीसरा आम राजकुमार ने खाया। उसके बाद वे अब आगे बढ़ चले, अपनी यात्रा आगे बढ़ाई। दोपहर तक चलते चलते उन्हें प्यास लगाई। एक कुएँ के पास वे पानी पीने के लिए रुके। राजकुमार ने पानी से कुल्ला किया तो उसने देखा कि उसके मुंह से तीन हीरे निकले हैं। यह देखकर राजकुमार चकित रह गया। उसने वह हीरे एक पोटली में रखकर अपने जो कपड़े पहने हुए थे उनमें छुपा लिए और अपनी यात्रा फिर से आरंभ कर दी। चलते चलते वे चारों मित्र एक नगर की सीमा में पहुंच गए। रात बहुत हो चुकी थी, अंधेरा होने लगा, इसलिए वे वहीं एक पेड़ के नीचे सो गए। अगले दिन जब उनकी नींद खुली तो भूख से सबका हाल बेहाल था। तब राजकुमार ने एक हीरा निकालकर मंत्री के पुत्र को दिया और बोला, मित्र, इस हीरे को किसी जौहरी के पास ले जाओ और इसे बेच दो। जो पैसे मिलेंगे उससे कुछ दिन हम आराम से गुजार सकेंगे। हमारा खाना पीना सब आराम से हो जाएगा। वह हीरा लेकर मंत्री का पुत्र बाजार पहुंचा तो देखा कि रास्ते में लोगों की भीड़ बहुत जमा है। लोगों की भीड़ जमा देखकर वह भी वहां खड़ा हो गया। उससे एक ने एक व्यक्ति से पूछा, यहाँ लोग क्यों इकट्ठा हुए हैं भाई? तब उस व्यक्ति ने उसे बताया कि यहाँ के राजा की मृत्यु हो गई है और वह निसंतान था, उसके कोई संतान नहीं थी, इसलिए नया राजा चुनने के लिए एक हाथी फूलों की माला के साथ छोड़ा गया है। वो जिस भी व्यक्ति को वह माला पहनाएगा वह नया राजा बन जाएगा। मंत्री का पुत्र आश्चर्यचकित था कि यह कैसी प्रथा है, किंतु उसके आश्चर्य की सीमा तब नहीं रही जब हाथी ने आकर उसके गले में ही फूलों की माला डाल दी और उसे दंडवत प्रणाम किया। अब जो उस नगर के का राजा जो उस मंत्री के बेटे को बना दिया, प्रजा ने उसका राज तिलक कर दिया और उसे अपना राजा घोषित कर दिया। यह सब उसके द्वारा खाए गए आम के प्रताप के कारण हुआ। उसे राजमहल ले जाया गया और वहां के वैभव में वह इतना डूब गया कि अपने मित्रों की उसे सुध ही नहीं रही। वह अपने मित्रों को याद ही नहीं कर पाया। कुछ दिन बीतने पर जब मंत्री का पुत्र नहीं लौटा तो राजकुमार ने फिर दूसरा हीरा निकाला और इस बार साहूकार के पुत्र को देकर कहा कि मित्र जाओ, इसे बेचकर कुछ धन का प्रबंध करो। साहूकार का पुत्र बाजार पहुंचा। उस दिन भी बाजार में बहुत भीड़ जमा थी। पूछने पर पता चला कि यह भीड़ इतनी क्यों इकट्ठा है। वह खड़ा होकर देखने लगा तो एक व्यक्ति ने उसे बताया कि हाथी जो है वो फूलों की माला लेकर निकला है और जिस भी व्यक्ति को वह फूलों की माला पहनाएगा वह इस नगर का मंत्री बनेगा। अब हाथी जो फूलों की माला लेकर आया और जो साहूकार का बेटा था उसको पहना दी। अब वह नगर का मंत्री बन गया। यह सब उसके द्वारा खाए गए आम के प्रताप के कारण ही हुआ। वह भी राजकार्यों में इतना व्यस्त हो गया कि अपने मित्रों को भूल गया। अब उधर राजकुमार और किसान का मूत्र मित्र जो पुत्र था, राजकुमार और किसान का पुत्र उनकी प्रतीक्षा करते करते थक गए। जब वह नहीं आया तो राजकुमार ने तीसरा हीरा निकाला और किसान के पुत्र को देकर बोला, मित्र, अब ये हीरा ही बचा है एक, इसे बेचकर तुम शीघ्र लौटो। किसान का पुत्र हीरा लेकर जोहरी की दुकान में गया। उसे हीरा देकर बोला, सेठ, इसे बेचना है, क्या कीमत दोगे? सेठ के फटे पुराने वस्त्र दे पहने एक निर्धन लड़के को देखा कि इसके पास इतना कीमती हीरा कहाँ से आया, तो वह सोचने लगा कि अवश्य यह कहीं से चुराकर हीरा लाया है। उसने तुरंत नगर के सिपाहियों को सूचना दे दी। सिपाही आए और किसान के पुत्र को पकड़कर ले गए, उसे कारावास में डाल दिया। यह उसके द्वारा कच्चे आम को खाने का परिणाम था। उधर राजकुमार किसान के पुत्र की प्रतीक्षा करता रहा, लेकिन किसान का पुत्र भी लौटकर नहीं आया। अब जो वह चिंतित होकर सोचने लगा कि मेरा कोई भी मित्र नगर में जाकर वापस नहीं आया। वह उस नगर में नहीं गया, वह अब दूसरी दिशा में चल दिया। राजकुमार चलते चलते एक गांव में पहुंचा। वहां उसे एक किसान मिला जो खेत से लौट रहा था। राजकुमार को देखकर उसे दया आ गई। वह उसे अपने घर ले गया। किसान जो कि बहुत गरीब था, किंतु राजकुमार के सत्कार में उसने कोई कसर नहीं छोड़ी। जो भी रूखी सूखी उसके पास थी उसने वह राजकुमार को परोस कर खिलाई। भोजन करके राजकुमार की भूख शांत हो गई और बातों बातों में किसान ने राजकुमार को बताया कि एक समय में वह गांव का सबसे अमीर किसान था। दान पुण्य के लिए उसके पास धन की कोई कमी नहीं थी, किंतु पिछले कुछ सालों से फसल बर्बाद हो गई और आज मैं इतना गरीबी की स्थिति में हूँ कि खाने खा खाने के लिए दाने दाने का मोहताज हूँ।
राजकुमार को किसान पर बड़ी दया आई, किंतु वह क्या करता। रात को वह किसान के घर रुका। अगले दिन जब उसने मुंह धोया तो फिर से उसके मुंह से तीन हीरे निकले। यह सब उसे समझ नहीं आया। वह बहुत ही आश्चर्यचकित था कि उसके मुंह से हीरे निकलने लगे हैं। उसने वे सारे हीरे किसान को दे दिए। किसान उन्हें बेचकर फिर से धनवान हो गया। राजकुमार को किसान ने अपना पुत्र बना लिया और अपने पास रख लिया, क्योंकि उस किसान के कोई पुत्र नहीं था। धनवान होने के बाद किसान फिर से दान पुण्य करने लगा। किसान के घर में एक काम करने वाली दासी आती थी। उसने किसान के अमीर होने के भेद का पता चल गया कि राजकुमार के मुंह से जो हीरे निकलते हैं उसी के कारण किसान जो इतना अमीर हुआ है। वह किसान से ईर्ष्या करती थी। वह एक वेश्या के पास गई। जब वह दासी वेश्या के पास गई तो उसने वेश्या को राजकुमार के बारे में बताकर बोली, यदि तुम उस राजकुमार को अपने पास ले आओ तो तुम जीवन भर धन की गंगा में गोते लगाती रहोगी। वेश्या एक साधारण सी गांव की स्त्री का रूप धरकर उस किसान के घर पहुंची और बोली, मैं इस लड़के की मां हूं, को बहुत दिन पहले यह खो गया था, तभी से मैं इसको ढूंढ रही हूँ, इसे मेरे साथ भेज दो, मैं इसके बगैर नहीं जी सकती। किसान जो था वह बहुत दयालु था। उसने वैसा ही किया, राजकुमार को वेश्या के साथ भेज दिया। अब राजकुमार वेश्या के साथ चला गया। घर पहुंचकर वेश्या ने राजकुमार को खूब शराब पिलाई। उसने सोचा था कि राजकुमार को उल्टी होगी तो उसे हीरे मिलेंगे, किंतु वैसा कुछ नहीं हुआ। ना हीरे हीरे ना मिलने पर उसने राजकुमार को बहुत पीटा और किसान के घर के पीछे फेंक आई। राजकुमार वहां बहुत समय तक बेहोश पड़ा रहा। जब उसे होश आया तो वह किसान के घर नहीं गया और शरीर पर राख मलकर वह एक सन्यासी बन गया और जंगल की तरफ चल दिया। वहां से चलते चलते उसे एक स्वर्ण की बनी हुई रस्सी जमीन पर पड़ी हुई दिखाई पड़ी। उसने जैसे ही उसे उठाया तो वह एक सुनहरे रंग का तोता बन गया। राजकुमार बहुत चकित था। तभी एक आकाशवाणी हुई कि राजकुमार तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही है, एक राजकुमारी तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही है, वह सुनहरे तोते से विवाह करना चाहती है। जब तुम उसके पास जाओ। और तोता बना राजकुमार उड़ चला। उड़ते उड़ते वह उसी राजमहल के पास पहुंचा जहां राजकुमारी रहती थी। राजकुमारी बाग में बैठी हुई सुनहरे तोते का इंतजार कर रही थी। वह बहुत दुखी थी। खाने पीने की उसे कोई सुध नहीं थी और दिन पर दिन वह कमजोर होती जा रही थी।
राजा भी अपनी पुत्री की यह दशा देखकर बहुत चिंतित था। तब राजकुमारी ने सुनहरे तोते को देखा तो बहुत खुश हो गई और झूम झूम कर नाचने लगी और कहने लगी कि मेरी प्रतीक्षा पूरी हुई। मैं अभी सुनहरे तोते को अपना पति के रूप में पति बनाऊंगी और इसे अपने पति के रूप में स्वीकार करूंगी और उसने इससे विवाह करूंगी। जब यह बात राजा के कानों में पड़ी तो वह बहुत दुखी हुआ, किंतु पुत्री के मोह में विवश होकर उसने राजकुमारी को सोने के जो सुनहरा तोता था उससे विवाह करने की मंजूरी दे दी। सुनहरा तोता राजकुमार बन गया। यह देखकर राजकुमारी और राजा बहुत प्रसन्न हुए। आधा राज्य राजकुमार को दे दिया, क्योंकि जैसे ही राजकुमारी के साथ उसके फेरे हुए तो वह अपने असली रूप में आ गया। राजकुमार को राजा ने आधा धन दे दिया तो राजकुमार वहां का राजा बन गया। राजा बनने के बाद वह किसान से मिलने गया। वहां उसने देखा कि किसान बेचारा फिर से निर्धन हो गया था। उसने किसान को ढेर सारा धन दिया और किसान फिर से अमीर हो गया। अब धीरे धीरे समय बीतने लगा। राजकुमार रोज अपने मित्रों को याद किया करता था और बहुत दुखी होता, किंतु उसे किसी भी मित्र की कोई खबर नहीं मिली। एक बार उसके राज्य में, राज्य को जो है उसका पड़ोसी राज्य ने उसके राज्य पर आक्रमण करने की योजना बनाई। पड़ोसी राजा युद्ध नहीं करना चाहता था। वह संधि का प्रस्ताव लेकर दरबार में उपस्थित हुआ, क्योंकि जिस राज्य का राजकुमार था उसने सोचा कि मैं अपने राज्य को और बढ़ा लूं और जो पड़ोसी राजा है उस पर आक्रमण कर दूं। लेकिन पड़ोसी राजा बहुत दयालु था। उसने उसके पास संधि करने का प्रस्ताव भेजा। राजकुमार ने देखा कि जब वह संधि का प्रस्ताव लेकर आया तो राजकुमार के दरबार में उपस्थित हुआ तो राजकुमार ने तुरंत उसे पहचान लिया, क्योंकि वह उसी का मित्र था जो मंत्री का पुत्र था, जो राजा बन गया था। दोनों मित्र एक दूसरे से मिलकर बहुत प्रसन्न हुए। दोनों ने अपने आप की भी आप बीती सुनाई। मंत्री के पुत्र ने राजकुमार को बताया कि उनका एक मित्र जो साहूकार का पुत्र है वह उसके राज्य का ही मंत्री है, किंतु जो उनका चौथा मित्र है, किसान का पुत्र है, उसका किसी को कुछ पता नहीं है। दोनों राजा और मंत्री का पुत्र जो है किसान के पुत्र को ढूंढने लगे, किंतु उसका कुछ पता नहीं चल रहा था। एक बार जब साहूकार का पुत्र राज्य के कुछ बंदियों को क्षमादान देने के लिए हाजिर किया गया तो उनमें वह किसान का पुत्र भी था। राजा बन चुके साहूकार के पुत्र ने अपने मित्र को देखते ही पहचान लिया और उसे अपने गले से लगा लिया।
किसान के पुत्र ने उसे अब आप बीती सारी बातें बताई और आम वाली पूरी कहानी कह सुनाई और बताया कि क्यों उसने कारावास भोगी। साहूकार का पुत्र बड़ा दुखी हुआ, किंतु जो हो चुका था उसे बदला नहीं जा सकता था। उसने किसान के पुत्र को अपने अन्य मित्रों से मिलवाया और अब चारों मित्र साथ साथ थे। अब उन्होंने अपने गांव लौट जाने का मन बनाया। अपनी संपत्ति को उन्होंने इकट्ठा किया और चार बराबर हिस्सों में आपस में बांट लिया और अपने गांव की तरफ चल दिए। वे अपने माता पिता से मिले और उनके माता पिता अपने बच्चों को पाकर बहुत खुश थे। अब वे चारों अपने माता पिता के साथ बड़े आनंद पूर्वक रहने लगे। दोस्तों, ऐसी सच्ची मित्रता की कहानी अगर आपको हमारी पसंद आई हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। राधे राधे।